सुप्रभात, कैसे हैं आप लोग? चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं आज मेरे पास कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जिन्हें हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे इस सेशन में। तो मेरा नाम मीनम है, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, और हमारे चैनल का नाम Ambitious Baba है। आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर लिखा हुआ है। अगर आप पहली बार आ रहे हैं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लो। राइट हैंड साइड पे बेल आइकॉन बना हुआ है, आपको उसको प्रेस करना है ताकि चैनल सब्सक्राइब हो जाए और आपके पास नोटिफिकेशन आ जाया करे जब भी हमारी क्लासेस लाइव हो रही हैं। तो हमारे इस सेशन में डेली का जो भी Current Affairs होता है उससे रिलेटेड जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं उनको हम डिस्कस करते हैं, साथ ही साथ रिविजन करते हैं। हाल फिलहाल में हमने जो भी उस क्वेश्चन से रिलेटेड चीज़ों के बारे में बातचीत की है, उस सेम क्वेश्चंस जो डिस्कस किए हैं उनके बारे में हम बातचीत करते हैं, सो that हमारा रिवीजन बनता रहे। और साथ ही साथ हम आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करते हैं जिसकी जानकारी मैं आपको end of the session provide करूंगी। तो चलिए जुड़ जाइए सेशन से बिना वक्त गवाए। और पहला क्वेश्चन देखो जरा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना, स्कीम से जुड़ा हुआ है और हर तरह के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो according to government data 2.46 lakh farmers have been benefited from PM Kusum. अब इसका फुल फॉर्म देखो जो कि इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री मंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान स्कीम टिल 2023। ठीक है, तो इतने लोग हिंदी में पढ़ेंगे अभी हम। In which year PM Kusum scheme was launch. अब हिंदी में पढ़ते हैं। सरकारी आंकड़ों के अनुसार जून 2023 तक 2.46 लाख किसानों को पीएम कुसुम, जिसे प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान कहते हैं, से लाभ हुआ। इस योजना से पीएम कुसुम योजना किस वर्ष में शुरू की गई थी, तो ये आपको मुझे बताना है। आओ 17, 18, 19, 20, 21। तो काफी इंपॉर्टेंट योजना है, फार्मर से जुड़ी हुई है और काफी लोगों को इसने बेनिफिट प्रोवाइड किया है। एंड इसके बारे में बात करें, the right answer is 2019, यानी 2019 में शुरू की गई थी। तो इन्होंने बता दिया है, ये गवर्नमेंट ने हाल ही में ये बताया है 2.46 ला, लाख फार्मर्स को अब तक पीएम कुसुम जो योजना है उसके तहत बेनिफिट प्रोवाइड किया गया है। जून 2023 तक का डेटा है। तो ये स्कीम क्या करती है, ये प्रोवाइड करती है इंस्टॉलेशन सोलर पंप्स का, सोलराइजेशन मतलब मतलब जो सौर से चलने वाला पंप है उनका इंस्टॉलेशन की बात हो रही है, सोलराइजेशन की बात हो रही है, जो भी ग्रिड कनेक्टेड एग्रीकल्चरल पंप्स हैं उनकी इंस्टॉलेशन की बात हो रही है, grid connected renewable power plants की। अब यहाँ पे न्यू और रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर है आर के सिंह, सभी जानते हैं, तो ये जानकारी उन्होंने राज्यसभा में एक क्वेश्चन के रिप्लाई के दौरान दी है। इसके अलावा इन्होंने कहा है कि ये जो स्कीम है इसे एक्सटेंड कर दिया गया है इकतीस मार्च दो हज़ार छब्बीस तक, ये भी याद रखना है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया पीएम कुसुम योजना, जिसे आप प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान योजना भी कहते हो, इसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में 2019 में शुरू किया था। अब इस योजना, ये योजना सपोर्ट करती है फार्मर्स को फिनेंशियली पैसा देती है ताकि वो इंस्टॉल करें सोलर इरिगेशन पंप कल्टीवेशन के लिए। तो काफी लोग जुड़े होंगे इस योजना से भी, घरों में आपके माता-पिता जो गांव में हैं या रिलेटिव्स हैं। इसके अलावा फार्मर्स की बात करें तो इनको 60% सब्सिडी दी जाती है सेटअप करने के लिए ट्यूबवेल और पंप को, सेट्स को इंडिविजुअली अलग-अलग, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, अगेन it's important question. Okay, चलिए देखते हैं क्या है question. Which state has retained its tag of the tiger state, having accounted for 785 big cats according to the census released on International Tiger Day by Corbett Tiger Reserve? तो थोड़ा मैंने आपको आइडिया भी दिया था और कहा था हम डिस्कस भी करेंगे इसके बारे में। तो कॉर्बेट टाइगर रिजर्व द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस पर जारी जनगणना के अनुसार किस राज्य ने सात सौ पिचासी बड़ी बिल्लियों की संख्या के साथ बाघ राज्य का अपना टैग बरकरार रखा है? यूपी, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। तो हमारा जो टारगेट था ऑलमोस्ट डबल करने का पॉपुलेशन, तो हम ऑलरेडी अचीव कर चुके हैं। अब यहाँ बात हो रही है मध्य प्रदेश की, तो ये टॉप नंबर पे है, ठीक है, टाइगर्स की अगर हम पॉपुलेशन की बात करें भारत में, तो टाइगर स्टेट और 785 ये जो कैट्स हैं या टाइगर्स हैं यहाँ पे हैं। और ये किसने बताया है? एक सेंसस हुआ था इंटरनेशनल टाइगर डे पे, कॉर्बेट टाइगर रिजर्व उत्तराखंड ने किया था, ठीक है। अब जो पॉपुलेशन है टाइगर की वो इंक्रीज हो गई है 49% राज्य में, जो कि हाईएस्ट है instead of maximum number of deaths. हालांकि यहाँ पे डेथ्स भी काफी रिपोर्ट की गई हैं, लेकिन उसके बावजूद भी पॉपुलेशन बरकरार है। और 12 से 22 की बात करें तो 278 डेथ्स रिपोर्ट की गई हैं एमपी में, ठीक है। इसके अलावा एमपी की बात करें तो 563 टाइगर्स वर फाउंड इन 6 टाइगर रिजर्व्स में, और 222 जो हैं वो आउटसाइड प्रोटेक्टेड एरियाज में पाए गए हैं, ठीक है। तो ये सब कैमरा में जो कैप्चर्ड है सिर्फ ये वो डेटा है, ठीक है। इसके अलावा 2018 की बात करें तो एमपी में 526 टाइगर से, जो कि सिर्फ दो ज्यादा था कर्नाटका से, ठीक है। तो अभी आप देखो 526 2018 में था और 23 में 785 हो गया है, ठीक।
अब इंटरनेशनल टाइगर्स डे पे विद 165 टाइगर्स, जो कि हाईएस्ट नंबर ऑफ टाइगर्स था, ये कहाँ दि, uh, दिखाई दिए गए हैं, दर्ज कराए गए हैं बांधव टाइगर रिजर्व में, और ये बन गया है चौथा हाईएस्ट इंडिया में जिम कॉर्बेट, बांदीपुर और नगरहोल के बाद। ठीक है, एमपी की capital is Bhopal, Shivraj Singh Chauhan CM साहब है और गवर्नर मंगूभाई छगन भाई पटेल है। और भारत में एट प्रेजेंट जो चालू अवस्था में है वो 53 टाइगर रिजर्व्स हैं। ठीक है, और बाकियों की भी बातचीत चल रही है, तो ये लिस्ट बढ़ती भी जाएगी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, क्वेश्चन है, India and which country will set up a governmental working group on sustainability with a focus on energy investments in biofuels in India. Bharat और कौन सा देश भारत में जैव ईंधन में ऊर्जा निवेश पर ध्यान देने के लिए के साथ स्थिरता पर एक सरकारी कार्य समूह का गठन करेगा? Netherland, Mauritius, Brazil, Finland, Scotland. आइए बात करते हैं जी, तो इसका सही उत्तर है डी, फिनलैंड। ठीक, लेट्स सी क्या बताना चाह रहे हैं। सो इंडिया और इंग्लैंड ने एक गवर्नमेंटल वर्किंग ग्रुप सेटअप किया है सस्टेनेबिलिटी, जिसका फोकस क्या है एनर्जी इन्वेस्टमेंट, कहाँ, बायोफ्यूल्स में भारत में। और ये ग्रुप को रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, पर्यावरण, पावर और रीन्यूएबल एनर्जी और नीति आयोग। ठीक है, अब इस फोकस क्या है इस ग्रुप का? एनर्जी पे है फोकस, जो कि is to be on energy given that Finland is pushing investments in biofuels. ठीक है, तो यहाँ पे फिनलैंड बायोफ्यूल्स में इन्वेस्टमेंट करेगा एंड रीन्यूएबल एनर्जी में भारत में, जो कि फ्यूचर है अगर आप देखिए वैश्विक स्तर पे। ठीक है, अब फिनलैंड क्या है, लेंड कर रहा है, अपना एक्सपर्टाइज भी देगा इंडिया में। ठीक है, जो कि वो ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा है नई दिल्ली में, और प्लान कर रहा है कि वो स्टडी करेगा and and is planning to study Nordic power grid. ठीक है, इसके अलावा इंडिया ने प्रपोज किया था क्रिएशन इस ग्रुप का, जिसे रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? Ministry of environment, power, renewable energy, natural gas और नीति आयोग भी इसका हिस्सा भी मैंने ऊपर बता दिया। ठीक है, चलिए फिनलैंड के बारे में बात करते हैं। हेलसिंकी कैपिटल है, currency is euro, prime minister is Petteri Orpo. ठीक है, चलो जी ट्वेंटी, अब दो तीन महीने और बचे हैं भारत की प्रेसिडेंसी के लिए, है ना। चलिए, the Think twenty summit under India's G twenty presidency concluded in which city? Bharat की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन किस शहर में संपन्न हुआ? वाराणसी, नई दिल्ली, भुवनेश्वर, मैसूरू, मुंबई। तो ये पूरा चार्ट बन गया है हमारे पास, है ना।
चलो देख लो क्या कहना चाह रहे हैं। थिंक ट्वेंटी समिट की बात हो रही है, it's D, it's Mysuru which means Karnataka है ना, कर्नाटका। आओ देखो, तो ऑब्जर्वर रिसर्चर फाउंडेशन ने ऑर्गेनाइज किया है think twenty secretariat summit India की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत मैसूरू में। ये एक ऑफिशियल एंगेजमेंट है, ये ग्रुप जो कि सर्व करता है एक आइडिया बैंक के तौर पे, जो मल्टीलैटरल ग्रुपिंग है, यानी यानी अलग-अलग जो देश है उनका ग्रुपिंग है, बाय ब्रिंगिंग टुगेदर एक साथ लेकर आता है थिंक टैंक को और जो हाई लेवल एक्सपर्ट्स है ताकि वो जो भी पॉलिसी इश्यूज है उनको डिस्कस कर सकें। तीन दिन का ये कॉन्फ्रेंस है, ठीक है, और यहाँ पे मेंबर्स जो होंगे seven think tank, twenty task forces और पॉलिसी एक्सपर्ट से जुड़े होंगे, ये दुनिया भर से आएंगे और यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ो, हमें एक चार्ट देखना है। यस, ये है अभी हमने हाल फिलहाल में देखो क्या क्या पढ़ा, जैसे G twenty empower summit Gandhinagar Gujarat में एक से दो अगस्त को हुई। G twenty green and sustainable growth agenda global economy meeting New Delhi में 28 टिल 29 जुलाई हुई। Fourth environment and climate sustainability working group meeting Chennai Tamil Nadu में 26 से 28 जुलाई। Third G twenty disaster risk reduction working group meeting Chennai Tamil Nadu 24 से 26 जुलाई। Then labour and employment ministers meeting Indore Madhya Pradesh में 21 जुलाई को आयोजित की गई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो I hope आप लोग तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे, ठीक है ना। चलो देखते हैं जरा क्वेश्चन पढ़ते हैं। हम्म Who has launched India's first indigenously developed affordable next generation magnetic resonance imaging scanner in New Delhi? चलो, तो नई दिल्ली में भारत का पहले स्वदेशी रूप से विकसित किफायती अगली पीढ़ी का चुंबकीय अनुनाद इमेजिंग स्कैनर किसने लॉन्च किया है? Anurag Thakur, Piyush Goyal, Jitendra Singh, then you have Nitin Gadkari, Gadkari और अमित शाह। चलो जी, the right answer is C, it's Jitendra Singh, ठीक। तो जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया इंडिया का पहला मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग स्कैनर। पहली बात, ये साइंस और टेक्नोलॉजी मिनिस्टर हैं और कहाँ इन्होंने लॉन्च किया है? नई दिल्ली में। ये एमआरआई जो है ये एक तरह का स्कैनर है जो कि यूज करता है स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड और रेडियो वेव्स को ताकि प्रोड्यूस किया जा सके डिटेल इमेज को, यानी ये बनाई जा सके detail image inside of the body, यानी बॉडी के अंदर जो स्कैन है वो और बेहतर हो सके, ठीक है। फिर ये एक अचीवमेंट है national biopharma mission, biotechnology industry research assistance council और डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का। तो एमआरआई आपने सुना ही होगा, स्कैनिंग होती है बॉडी के अंदर ऑर्गन्स की ताकि डॉक्टर्स को हेल्प हो सके और कि किस तरह से अंदर बॉडी में क्या दिक्कत है, क्या है, वो सारी चीजें पता लगा सकें। तो ये और बेहतर इमेज होगी यहाँ। फिलहाल अगला क्वेश्चन, Who has been named as special agent in the charge of the FBI's field office in Salt Lake City in the US state of Utah? America राज्य उटा के सॉल्ट लेक सिटी में एफबीआई के फील्ड कार्यालय के प्रभारी विशेष एजेंट के रूप में किसे नामित किया गया है? सुबी सुब्रमण्यम, अरुणा मिलर, अप्सरा ए I S, Sohini Sinha या सोनिया गुजारा? इसका right answer is D, it's Sohini Sinha. और देखो क्या बता रहे हैं इनके बारे में। तो भारतीय मूल की सोहनी सिन्हा बनेंगी आ, अपने काम के लिए काउंटर टेररिज्म इन्वेस्टिगेशन पे इन्होंने काम किया, जिसकी वजह से इनको दिया जा रहा है special agent in charge of FBI field office Salt Lake City US state Utah में। तो अगर इनकी बात करें तो इससे पहले ये सर्व कर चुकी हैं special assistant director at FBI Washington DC headquarter में, ठीक है। यहाँ पे इन्हें special agent in charge by FBI director Christopher Wray ने अपॉइंट किया था। इसके अलावा एफबीआई इन्होंने 2001 में ज्वाइन किया था। और ये आप देख सकते हैं, एक रीडिंग लगा लीजिएगा कि अलग-अलग पदों पे इनको एफबीआई में अपॉइंट किया जा चुका। हमें यहाँ याद रखना है special agent in in charge FBI field office US state Utah में, ठीक है। चलो हाँ, ये देख लेते हैं इंडियन ओरिजिन के हाल फिलहाल के अपॉइंटमेंट्स, ठीक। President export council by US president बनाया गया है Shamina Singh, Indian American businessman है। Deputy CEO US finance agency Nisha Biswal, again Indian American है। Deputy head of UNDP Zhu Hualiang, Indian पहले Indian council member of the institute of chartered accountants in England और वेल्स विशेषी चंदोक, पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज यूएस हिस्ट्री में नुसरत चौधरी, और हार्वर्ड वाइस प्रेसिडेंट फाइनेंस और सीएफओ रितु कालरा, ये भी इंडियन ओरिजिन की हैं, ठीक है। The first training joint exercise, Falcon Shield 2023, will be conducted between which of the following two countries? पहला संयुक्त परीक्षण अभ्यास फॉल्कन शील्ड निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाएगा? Saudi Arabia and Russia, China and UAE, Russia and China, UK and India, UAE and India. Falcon Shield एक ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, ठीक है। तो देखते हैं क्या कह रहे हैं भाई। It's B, China and UAE, ठीक है। तो चाइना और यूएई की जो एयरफोर्स है ये कंडक्ट करेगी पहली जॉइंट ट्रेनिंग चाइना के जियांगजियांग अगस्त 2023 में। और फैल्कॉन शील्ड क्या ट्रेनिंग का एम क्या है? डीप प्रैग्मेटिक एक्सचेंजेस और कोऑपरेशन, सहयोग दोनों ही मिलिट्रीज में, और एनहांस करना म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और ट्रस्ट को, ठीक है। तो अभी यहाँ पे जो ये जो एक्सरसाइज है, ये इसकी बात जो हुई है, जब यूएई ने साइन किया है कि वो खरीदेंगे several L fifteen advance training jets from China, ठीक है। तो ये एक एमओयू हुआ था चाइना यूएई के बीच में और अब उसके बाद अब ये एक्सरसाइज हो रही है, ठीक है ना। तो देखिए चाइना किस तरह से अपना दायरा बढ़ा रहा है, है ना। फिर 2017 में UAE bought Blue Arrow 7 anti tank missile China से अपने यूज के लिए, विंग लूंग टू फ्लीट, ऐसा है बताया है Stockholm International Peace Research Institute ने, ठीक है। इसके अलावा यूएई ने प्लान कर रहा है कि वो बाय करेगा C R five hundred Golden Eagle helicopter drones को, जिसे नॉरेनको जो कि एक चाइना ओन डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर है उन्होंने बनाया। तो चाइनीज ही माल होगा, है ना। चलो आगे बढ़ो। हाँ, एक्सरसाइजेज हम देखेंगे। हम्म, देखो इतनी हम पढ़ चुके हैं। हमने पढ़ा था fifteenth edition nomadic elephant 2023 India और मंगोलिया में, उलान बटार मंगोलिया में हुआ। फिर सेवेंथ एडिशन सैल्वेक्स एक्सरसाइज का इंडिया यूएस कोची में हुआ। अब ये लोग ना एडिशन पूछ लेते हैं तो थोड़ा दिक्कत हो जाता है, because ये सब तो हमको याद हो गया है। फिर सेवेंथ एडिशन जाइमेक्स का विशाखापट्टनम में इंडियन आर्मी ने पार्टिसिपेट किया था एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज खान क्वेस्ट मंगोलिया में। फिर ट्वेल्थ एडिशन एक्स इक्विरन का इंडिया और मालदीव्स के बीच में चौबातिया उत्तराखंड में। अल मोहम्मदिया अल हिंदी ये नेवल एक्सरसाइज है इंडिया सऊदी अरेबिया में, सऊदी अरेबिया में हुआ था, ठीक है। चलो चलो बढ़ो बढ़ो पढ़ो पढ़ो। Who has been honored with Global Visionary Entrepreneur Award 2023 at 6th edition of South Asia Pacific Healthcare Summit and Business Award 2023? तो South Asia Pacific Healthcare Summit and Business Award 2023 के छठे संस्करण में ग्लोबल विजनरी एंटरप्रेन्योर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? दीपक शनॉय, नीली बेंदुपति, राघुराम पिलरसती, शांति लाकरा या दीपिका मिश्रा? चलो जी पढ़ो जी। The right answer is A, which is Deepak Shenoy. तो मेडिक, हाँ सही है, मेडिक ड्रैगन प्राइवेट लिमिटेड जो कि इंडिया की fastest growing research driven pharmaceutical API है, इंटरमीडिएट्स ने कॉन्ट्रैक्ट किया है मैन्युफैक्चरिंग कंपनी। एक सेकेंड फिर से पढ़ूँगी जरा, मैं कुछ गड़बड़ पढ़ा मैंने। India's fastest growing research driven pharmaceutical API intermediates contract manufacturing company, ठीक है। हाँ ये एक कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, क्या? मेडिक ड्रैगन प्राइवेट लिमिटेड। ये इसको दिया गया है prestigious award best managed pharmaceutical sustainable organisation 2023 का, ठीक है। फिर डॉक्टर दीपक शनॉय जो हैं ये मैनेजिंग डायरेक्टर है Medic Medic Dragon Private Limited के। ये एक global visionary entrepreneur of the year 2023 है।
और कहाँ पे ये दिया गया award? Sixth edition of South Asia Pacific health care summit और बिजनेस अवार्ड, जिसे ऑर्गेनाइज किया है brands council ratings and Medilinks Mumbai ने। ठीक है, फिर ये इवेंट बता दिया मैंने मुंबई में ऑर्गेनाइज किया गया इसके द्वारा, और इसे the awards are presented by ये अदिति गोवारिकर जो कि पहली मिसेस वर्ल्ड बनी थी, उनके द्वारा दिया गया है। ठीक है, अब थोड़े से अवार्ड्स का हम रिविजन करेंगे। ठीक, जैसे कि बेस्ट मैनेजर, ये अब देखो फार्मास्यूटिकल वाला भी हमने पढ़ लिया है, मेडिक वाला। ठीक है, लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड मोदी जी को दिया है और ये फोर्टी फर्स्ट रेसिपिएंट है, कल हमने पढ़ा था। फिर उससे एक दिन पहले हमने पढ़ा था पहला उद्योग रत्न अवार्ड महाराष्ट्र का रतन टाटा जी को दिया गया है। Miles Franklin literary award Australian Tamil lawyer Shankari Chandran को उनके novel Chai time at Cinnamon Gardens दिया गया है। Life time achievement award journalist Prem Prakash जो कि फाउंडर हैं ए एन आई एजेंसी के, उनको दिया गया है। ठीक, चलो बढ़ चलो आगे। Diego Godin has recently announced his retirement. He is related to which of the following sport? तो आप देख रहे हैं हाल फिलहाल में कितने रिटायरमेंट्स हो रहे हैं ना। तो डिएगो गोडिन ने हाल पे, हाल ही में अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है। वो किस खेल से संबंधित है ये आपको बताना है। हॉकी, टेनिस, बैडमिंटन, फुटबॉल और cricket. So he is related to football. तो पूर्व उरुग्वे के कैप्टन हैं, रह चुके हैं डिएगो गॉडिन, रिटायरमेंट घोषित कर रहे हैं फ्रॉम फुटबॉल। ये इन्होंने किया है after Vélez Sarsfield final Argentina league game में। आ, इसके अलावा ये इनका करियर का दो दो दशकों का करियर का इनका एंड होगा। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने 627 प्रोफेशनल अपीयरेंसेस की हैं, 38 गोल्स और 10 टाइटल्स जीते हैं। ठीक है, चलो हाँ ये देख लो जरा, लिस्ट तो जरूरी है देखना। कल देखो हमने पढ़ा था Stuart Broad in international cricket से रिटायरमेंट ले रहे हैं, इंग्लैंड के प्लेयर हैं। फिर लाहिरू थिरमन्ने, ये श्रीलंका के हैं, इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले रहे हैं। Nahida Khan international cricket Pakistan, Shabnim Ismail international cricket South Africa, Gary Blands all forms of cricket England, Shaun Marsh first class cricket Australia, Sergio Ramos international football Spain और Eoin Morgan all forms of cricket England. तो बात समझ में आ रही है ना, कौन सा खेल और कौन सा देश, सब मेंशन्ड है। ठीक, चलो स्पोर्ट्स का question. How many gold medals have been won by India in World University Games in Chengdu, China? Chengdu, China में विश्व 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 विश्वविद्यालय खेलों में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते? टोटल नहीं पूछ रहे हैं, they are asking about the gold medals won by India in this tournament. So 79, 33, 5 और और it is 21। Let's see, the right answer is B, which means it's 9. So Indian shooters और आर्चर्स ने जीते हैं 6 मेडल्स, जिसमें 4 गोल्ड शामिल हैं World University Games Chengdu China में। शूटर्स ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर, दिव्यांश सिंह पनवर और अर्जुन बबूता ने जॉइंटली जीता है 10 metre air rifle men's team के लिए गोल्ड। ठीक है, ऐश्वर्या की जब बात की, इन्होंने गोल्ड भी जीता है 10 metre air rifle men's individual event में भी। तो टीम वाले में भी गोल्ड मिला है और इंडिविजुअल वाले में भी गोल्ड मिला है। और बच्चे ये इंडियन शूटर्स और आर्चर्स की बात हो रही है, यानी शूटर और आर्चर्स ने 6 मेडल जीते, टोटल, टोटल मेडल्स नहीं है ये, ठीक है, आर्चर्स और शूटर्स की बात हो रही है यहाँ पे। फिर अवनीत कौर जो है, इन्होंने भी विमेन्स इंडिविजुअल गोल्ड में जीता है गोल्ड। ठीक है, फिर संगमप्रीत बिस्ला और अमन सैनी ने जीता है गोल्ड और ब्रॉन्ज। ठीक है, मेंस इंडिविजुअल इवेंट में। अब देखो क्या लिखा है, इंडिया ने जीते हैं 17 मेडल, 9 गोल्ड, 3 सिल्वर, 5 ब्रॉन्ज, और दूसरे नंबर पे है, नंबर 1 पे है चाइना 21 मेडल के साथ। ठीक है, और नंबर 2 पे है इंडिया विद 17 मेडल्स। ठीक, चलो एक और क्वेश्चन आ गया। Who has won the gold medal in the men's 61 kg junior title at the Asian Youth and Junior Weightlifting Championship? युवा एशियाई युवा और जूनियर भारोत्तोलन चैंपियनशिप में पुरुषों के 61 किलोग्राम जूनियर खिताब में स्वर्ण पदक किसने जीता है? बजरंग पुनिया, जे के, के D Yadav, Uday Chand, then you have Siddhant Gogoi या अलका तोमर। 61 केजी कैटेगरी वाला पूछ रहे हैं गोल्ड। भाई ये है डी, इट्स सिद्धार्थ गोगोई। हाँ, तो इंडिया के सिद्धार्थ गोगोई ने जीता है 61 जूनियर 61 केजी जो कैटेगरी है जूनियर टाइटल में। फिर ज्ञानेश्वर यादव और कोयल बार ने जीता है सिल्वर विमेंस की 49 केजी इवेंट में, कहाँ पे? Asia youth junior weight lifting championship में। इतनी बात। फिर 19 साल के सिद्धांत जो है, इन्होंने 265 केजी जो कैटेगरी है आ, इसमें पहला गोल्ड मेडल जीता है। फिर आ, देख सकते हैं आप, ठीक है, तो 61 वाले में इधर आ, दिया हुआ है और इधर एक और जो कैटेगरी है 265 केजी वाली उसमें भी दिया हुआ है। ठीक है, तो चेक कर लेना।
Which airline has collaborated with Bureau of Civil Aviation Security to commemorate Aviation Security Culture Week, which will take place from 31st July till 5th of August? किस एयरलाइन ने विमानन सुरक्षा संस्कृति सप्ताह मनाने के लिए नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के साथ एक सहयोग किया है जो 31 जुलाई से 5 अगस्त 2023 तक होगा? Akasa Air, Spice Air, SpiceJet, Vistara, Go First, IndiGo. Well, the right answer is A, it's Akasa Air. तो आकाशा ने कोलैबोरेट किया है Bureau of Civil Aviation Security के साथ कमोमोरेट करने के लिए, एविएशन सिक्योरिटी कल्चर बनाने के लिए, सेलिब्रेट करने के लिए ये वीक जो कि इकतीस से पाँच, इकतीस जुलाई से 5 अगस्त तक चलेगा। तो ये जो डेवलपमेंट है इसका एम है इंटेंसिफाई करना सिक्योरिटी अवेयरनेस और प्रमोट करना एक positive security culture aviation operation में भारत भर में। इनिशिएटिव जो है इसे डिजाइन किया गया है इनकरेज करने के लिए एविएशन इंडस्ट्री को, ताकि प्रायोरिटी दी जाए सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस को, बिहेवियर्स को, और बल दिया जाए सिक्योरिटी पे। एम्फेसिस that security एक शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, मतलब it is not one person's responsibility, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसके अलावा जो इवेंट की टैगलाइन क्या है, see it, say it and secure it. ठीक है, ये तो ये इंडिविजुअल से अर्ज करता है कि वो विजिलेंट रहें अपनी सराउंडिंग्स, यानी होशियार रहें और रिपोर्ट करें किसी भी तरह की अगर कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी होती है टू the authorities. ठीक है, चलिए, National Watermelon Day celebrated every year on which day? अब राष्ट्रीय तरबूज दिवस हम हर साल कब मनाते हैं? देख लो, 4 5 1 2 3, fourth August, fifth August, first August, second August, third August, ऊपर नीचे कर दिया है ना। वाटरमेलन ई it's third अगस्त। ठीक है, आओ पढ़ो। तो 3 तारीख को मनाते हैं। अब क्यों मनाते हैं? लोग जो है दुनिया भर से वो सेलिब्रेट करते हैं। ये जो डिलिशियस और रिफ्रेशिंग फूड है, लॉन्ग हिस्ट्री है, एंशिएंट इजिप्ट से जुड़ा हुआ है ये फ्रूट, और एंड एक्चुअली में काफ़ी न्यूट्रिशियस होता है और आपकी बॉडी में जो डिहाइड्रेशन वगैरह होता है उसके लिए भी काफ़ी यूजफुल होता है। कल्टिवेशन जो इस फ्रूट का है ये two triple zero B C में स्टार्ट हुआ था विद the first watermelon जिसे हार्वेस्ट किया गया था, जो रिकॉर्ड में है अप्रॉक्सीमेटली 5000 साल पहले इजिप्ट में किया गया था। ठीक है, चलो, अ, इसके अलावा वाटरमेलन के सीड्स और ट्रेसेस जो हैं वो कई साइट्स पे डिस्कवर किए गए थे 12वीं शताब्दी में इजिप्शियन डायनेस्टी में, जिसमें टोम्ब ऑफ किंग तूतनखामेन भी शामिल है। कई पेंटिंग्स हैं वाटरमेलन की जो कि एंशिएंट इजिप्शियन इंस्क्रिप्शन में पाई गई हैं। ठीक है, चलो, अब आते हैं CLOVES syndrome awareness day is observed every year on which day. तो क्लोव सिंड्रोम जागरूकता दिवस हर साल हम कब मनाते हैं देख लेते हैं, इसका फुल फॉर्म भी अभी देखेंगे। चार पांच, फोर फाइव, वन टू या थ्री। चलिए जी, the right answer is E, it's third August. हाँ चेक कर ले, हाँ तीन अगस्त को मनाते हैं। एम क्या है? अवेयरनेस फैलाना। ये एक रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है, और लोगों को, अ, इसके बारे में जागरूक करना और स-, अ, कम्युनिटी से को आग्रह करना है कि वो सपोर्ट करें। अब क्लोव का फुल फॉर्म क्या है, नाम देखो जरा कितना बड़ा है, कंजन, अ, congenital lipomatous overgrowth vascular malformations epidermal nevus spinal skeletal anomalies scoliosis syndrome. एक बहुत ही रेयर बीमारी है जो कि, अ, क-, कॉम्बिनेशन में होती है, वेस्कुलर, स्किन, स्पाइनल और बो-, बोन एबनॉर्मलिटीज के साथ आती है। और ये माना जाता है कि हर पेशेंट में ये जो सिंड्रोम्स हैं वो अलग-अलग हैं, ठीक है। और ये, अ, इसकी, इसका कारण क्या है, म्यूटेशन होता है जीन में जिसका नाम है P, अ, आई के थ्री सी ए, ठीक है। एट प्रेजेंट दो सौ केसेस दुनिया भर में आइडेंटिफाई किए गए हैं, ठीक है। तो ये, अ, ऑब्जर्वेंस इनकरेज करता है जनरल पेपर पी, अ, लोगों को कि वो एडवोकेट करें additional funding rare disease research के लिए, ठीक है। तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी भी नहीं है, ठीक। चलिए भाई, आज के लिए इतने ही क्वेश्चंस हैं मेरे पास। तो जैसा मैं कहती हूँ, रोजाना सेशन के साथ जुड़े हो, अ, साथ ही साथ जो पीडीएफ है उसे एक रिवीजन करो, अपने नोट्स डेली के डेट वाइज बनाओ। हम आपको डेटा इस तरह से देते हैं, टॉपिक वाइज डेटा देते हैं, ताकि जो भी रिवीजन चल रहा है वो भी आप नोट डाउन कर सको। सेशन को लाइक ज़रूर करो, शेयर ज़रूर करो। Test dot ambitious Baba dot com हमारी वेबसाइट है, विजिट करिए for more updates and mock test related to bank, SSC, railway and other promotional exam. तो गाइस फिर मिलेंगे, अ, किसी और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ दिन में, अ, जिसकी जानकारी मैं आपको टेलीग्राम के माध्यम से दे दूंगी। तो मिलते हैं अब हमारे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी लोग स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो। धन्यवाद।